दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Realme के फ़ोन में एक ही टाइम पे वाईफाई भी ऑन रहे, कनेक्टेड रहे और उसी टाइम पे आप hotspot भी अपना ऑन कर पाएँ। तो ये कैसे होगा वो मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली Realme के फ़ोन्स में ये फीचर दिया हुआ है, स्पेशली सेटिंग्स में जाना है आपको। आप देख सकते हैं Realme 7 है मेरा, और आपको आना है अदर वायरलेस कनेक्शंस में। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आने के बाद Wi-Fi tethering लिखा हुआ है दूसरे नंबर पे, उसमें जाना है। ये पर्सनल hotspot है, इसके अंदर नहीं आना आपको। आप देख सकते हैं मेरा वाईफाई कनेक्टेड है और Wi-Fi tethering का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे। तो Wi-Fi tethering आपको ऑन करना है दोस्तों, और इसके अंदर आप इसको ऑन कर देंगे तो आपका एक और वाईफाई hotspot भी क्रिएट हो जाएगा और वाईफाई कनेक्टेड भी रहेगा। इसके अंदर आप अपना पासवर्ड वगैरह जो भी है सेटिंग आप यहाँ पे दर्ज कर सकते हैं मैनुअली। और इस तरीके से आप क्या कर पाएंगे, आप अपना जो वाईफाई है वो शेयर कर पाएंगे आगे दूसरे को। तो ये फीचर मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों। जहाँ पे जो ब्लूटूथ और वाईफाई की जो फ्रीक्वेंसी टकराती है, दिक्कत आती है, वहाँ पे ये अच्छा सॉल्यूशन हो सकता है। और, और किसी फ़ोन में अगर कनेक्ट करना है कैसे, उसकी वीडियो चाहिए आपको तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको भी चेकआउट ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों, कोई चार्ज नहीं लगता। वीडियो को लाइक करके शेयर करिए, समझ नहीं आया तो कमेंट करिए, मैं ज़रूर आंसर करूँगा।